और ये घटना है जो हो रही है वो सरकार की नाकामी की बज़े से हो रही है सरकार अपनी नाकामी छिपाने के लिए इंकाउंटर कर रही है इंकाउंटर, नई परिवाशा में हाफ इंकाउंटर और भी कई परिवाशा हैं जो सरकार ने बनाई है अगर इंकाउंटर से ही लॉइन ओर्डर बहतर हो रहा होता तो अभी उत्तपदेश कई आकड़ों में और प्रदेशों से अच्छा होता जीरो टॉल्रेंस का नारा देने वाले उन्हें खुद अपने आप पर सोचना चाहिए ये एड्मिस्टेटिव फेलियर था सरकार का फेलियर था कि जब वहाँ पर तै था पुलिस की जानकारी में था तो आखिकार आपने शांती पूर ढंक से क्यों नहीं प्रोसेशन को ले जाने दिया या उस कारकम को संपन क्यों नहीं करा पाई जो लोग एक शांती पूर तरीके से एक कस्वे गाउं का या आसपास के लोगों का कारकम शांती पूर से संपन नहीं करा पारेंगे उनसे लॉडर की क्या उम्मीद करेंगे आप और फिर ये इंकाउंटर, हाफ इंकाउंटर ये डराने के लिए हैं आप उससे ना नाम बताते ना कुछ बताते तब भी मैं कह सकता था कि इंकाउंटर किसका किया है नोंने इंकाउंटर करना और नफरत को बढ़ाबा देना ये सरकार को नया तरीका मिल गया है काम करने के ये अपनी सम नाकामी छिपा रहे हैं याद कीजिए उससे पहले दुनिया में कहीं ऐसा होता हो कि जब पहले इंकाउंटर पर सवाल उठाओ मंगेश पर तो सरकार कहती है क्योंकि हमें बैलेंस करना है तो उसमें छत्रिय को भी मार दिया तो ये कहां का लॉइन ओडर है कहां कि ये विवस्था है जहां पर आप बैलेंस करने के लिए किसी की जान ले रहे हैं और सरकार अपनी नाकामी छिपाने के लिए खासकर इस तरह के इंकाउंटर कर रही है जो घटना हुई दुखद हुई जो घटना हुई दुखद थी और ऐसी घटना समाज में नहो जो वहाँ पर फेलियर था हमारे साथी ये पूछ रहे हैं कि आप क्या करते या क्या परिवार से मिलेंगे जो दुखी परिवार होगा उसको नियाए दिलाने के लिए हम लोग काम करेंगे लेकि सवाल ये वही खड़ा हो आता है कि सरकार की नजर में भेदवाब नहीं होना चीए सरकार जो अंग्रेजों ने कभी नारा दिया था डिवाइडन रूल सरकार उसी पर काम कर रहे है डिवाइडन रूल ये आम लोग जानते हैं आम लोग ये बात जानते हैं और आप तो पत्तकार लोग हैं वो दिजीवी हैं और पड़ोसी जिले का मामला है आम मुझसे बहतर जानते होंगे कि ये घटना हुई नहीं है घटना कराई गई है और कराई गई के लिए दोशी कौन होगा अगर जान गई है किसी की भी हम दुख में शामिल हो सकते हैं मुख्वंधी जी मिल सकते हैं लेकिन कराई किसने हैं इस पे आप लोग बहतर जानते होंगे यहां एक कोई पत्कार ऐसा नहीं है जो न जानता हो कि यह घड़ना रोखी जा सकती थी किसी की जाननी जाती अगर जान गई है हम दुख बाटने से ज़्यादा जो आज सरकार भी दुख माट रही है सरकार को इस बात पर दुख करना चीए था है कि घड़ना क्यों हो कई होनी नहीं चीए थी अगर परदेश की पुलिस को बिगार दिया है उत्ता परदेस की पुलिस को बेहतर करने के लिए डाइल हेंडेट से ले करके और सुपधाएं दी कई कारेले इन पुलिस के पास नहीं थे वो कारेले दिये कई इंफरसेक्चर के काम के सरकार ने लेक लेकिन जो पुलिस का तरीका हो गया है जब कभी भी जहांच होगी बहुत से दोसी लोगों के खिलाब करवे होगी जेल भी जाएंगे और आपको तो वो दिन भी याद होगा जिस समय अखवार में निकला था है इसी प्रदेश के इसी सरकार के सबसे पहले DGP उन्होंने कहा क ये पुलिस जो आज इंकाउंटर कर रही है कल इनके साथ कोई खड़ा नहीं दिखाई देगा जो इनकी सरकार के पहले DGP हो वो इन पर सबाल खड़ा कर रहे हो कि ये जितने भी इंकाउंटर होड़ी इंकाउंटर नहीं है ये हत्या हो रही है इसी लिए उन्होंने कहा कि जो लोग यहत्याय कर रहे हैं एक दिन ऐसा आएगा जब इनके साथ कोई खड़ा नहीं होगा और मुझे सुनने में यहां तक आया है आप बहतर बताना इस बात को कि जिस व्यक्ति ने पहला वीडियो वाइरल किया उस प्रसेशन का उस पतकार के हाथ या पैर में बहुत में में तो समझे क्या छिपा रहे हैं कुछ तो छिपा रहे ना